आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रदेश के सात संसदीय क्षेत्रों में कल होने वाले मतदान के लिए तैयारियाँ पूरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, प्रदेश में ढाई सीएम की सरकार। मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए जागरूकता अभियान जारी और राज्य में बादल छाने से गर्मी का असर कम, तापमान में आई गिरावट। अब समाचार विस्तार से। मध्यप्रदेश के सात संसदीय क्षेत्रों पर कल छह मई को होने वाले मतदान के लिए सभी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। प्रदेश में टीकमगढ़, दमोह, सतना, रीवा, खजुराहो, होशंगाबाद और बैतूल लोकसभा क्षेत्रों के पंद्रह जिलों में कल मतदान होगा। इन सात संसदीय क्षेत्रों में कुल एक सौ दस उम्मीदवारों में एक सौ एक पुरुष और नौ महिला उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव ने प्रदेश के दूसरे चरण के मतदान पर आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि
इन सात कॉन्स्टिट्यूएंसीज में एक करोड़ उन्नीस लाख वोटर हैं। पंद्रह हजार दो सौ चालीस मतदान केंद्रों के माध्यम से इन एक करोड़ उन्नीस लाख वोटरों का मतदान कराया जाएगा। इस निर्वाचन में लगभग पच्चीस हजार आठ सौ बैलेट यूनिट का उपयोग किया जा रहा है। अठारह हजार दो सौ कंट्रोल यूनिट का उपयोग किया जा रहा है और लगभग उन्नीस हजार वीवीपैट का उपयोग किया जा रहा है।
वहीं श्री कांताराव ने इस चरण में पिछले लोकसभा चुनावों के मुकाबले अधिक मतदान होने की उम्मीद भी जताई।
इन सात लोकसभा क्षेत्रों में 2014 के निर्वाचन में लगभग अंठावन परसेंट टर्नआउट हुआ था और उसके पहले वाला चुनाव 2009 में लगभग 48 परसेंट टर्नआउट हुआ था। तो यहाँ पर हमने मतदाता जागरूकता के बहुत काम किए हैं और हमें उम्मीद है कि कम से कम 70 परसेंट कल मतदान होगा।
इसी चरण में प्रदेश की सीधी लोकसभा सीट के डेमहा मतदान केन्द्र पर पुनर्मतदान होगा। अपर मुख्य चुनाव अधिकारी संदीप यादव ने बताया कि डेमहा मतदान केन्द्र पर उनतीस अप्रैल को हुए मतदान में कुछ गड़बड़ियों की मिली शिकायतों के बाद चुनाव आयोग ने यहां पुनर्मतदान कराने का आदेश जारी किया है। होशंगाबाद नरसिंहपुर लोकसभा सीट पर कल होने वाले मतदान के लिए तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं। हमारे संवाददाता राशिद अहमद खान ने कुछ ऐसे युवा मतदाताओं से यहां पर बात की जो कल पहली बार मतदान करेंगे।
इस वक्त हम नरसिंहपुर में मौजूद हैं और यहाँ पर मतदाताओं में मतदान को लेकर काफी उत्साह देखा जा रहा है, खासतौर से वो मतदाता जो पहली बार मतदान करने जा रहे हैं। उनसे बात करते हैं। जी, आपका नाम?
मेरा नाम अंकिता चौरसिया है।
मैं गैदतवाट में रहती हूँ। मैं पहली बार मतदान देने जाऊँगी। मेरा मानना है कि अगर अपन देश की समस्या में चर्चा कर रहे हैं तो अपना मतदान सोच समझ कर दें, जिसे भी दें बहुत विचार करके दें।
मैं विवेक सक्सेना, जिस दिन से मतदाता पर्ची आई है उस दिन से बहुत उत्साह है और वर्षों से हम इस दिन का इंतजार कर रहे थे कि कब हम वोट दे के आएंगे और इस बार छह मई को हमारे हाथ में भी वह लोकतंत्र की स्याही अंकित होगी और हम इस यकीन के साथ, इस विश्वास के साथ अपना वोट देने जा रहे हैं कि हम देश के लिए उन कर्णधारों को चुनेंगे जो हमारे देश को और आगे ले जाएंगे।
मेरा नाम दीपिका डहरिया है। मैं पहली बार वोट देने जा रही हूँ तो मुझे बहुत उत्साह है। बेरोजगारी बहुत बड़ी समस्या है जो इसका समाधान होना चाहिए सरकार को उसके लिए कुछ करना चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ मौजूद थे ऐसे मतदाता जो पहली बार मतदान करने के लिए जा रहे हैं। नरसिंहपुर से मैं राशिद अहमद खान।
वहीं रीवा में कल होने वाले चुनाव के लिए मतदान दल रवाना हो चुके हैं। पेश है हमारी संवाददाता आरती श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
इंजीनियरिंग कॉलेज परिसर से मतदान दलों को रवाना किया गया। प्रातः छह बजे सर्वप्रथम प्रेक्षकों की निगरानी में स्ट्रांग रूम खोलकर ईवीएम और वीवीपैट मशीन निकाली गई। मतदान दल सामग्री वितरण के लिए विधानसभावार काउंटर बनाए गए, जहां मतदान दलों को चुनाव सामग्री का वितरण किया गया। इस अवसर पर संभागायुक्त डॉक्टर अशोक कुमार भार्गव, कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी ओम प्रकाश श्रीवास्तव और एसपी आबिद खान ने मतदान दल कर्मियों से उनकी समस्याएं पूछी और उनका उत्साहवर्धन कर उन्हें शुभकामनाएं देते हुए हाथ हिलाकर अपने गंतव्य स्थलों में रवाना किया। चुनाव संपन्न कराने के लिए मतदान दल में दस हजार से अधिक कर्मचारी लगाए गए हैं। बूथों पर आठ हजार बावन कर्मचारियों को भेजा जाएगा। इस, इसके अलावा 10 प्रतिशत कर्मचारियों को रिजर्व में रखा गया है। मतदान दलों को ले जाने के लिए 450 रूट निर्धारित किए गए हैं। इस मतदान दल वाहनों की जीपीएस सिस्टम से लोकेशन ट्रैकिंग की जा रही है।
प्रदेश में लोकसभा सीटों पर हो रहे मतदान के मद्देनजर विभिन्न राजनीतिक दल और उनके वरिष्ठ नेता प्रचार कर रहे हैं। इस सिलसिले में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब से थोड़ी देर पहले ग्वालियर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि अब तक उनका समय माताओं बहनों को गंदगी और धुएं से छुटकारा दिलाने में बीता है। अब आने वाले पांच सालों में उनका लक्ष्य महिलाओं को पानी की किल्लत से मुक्ति दिलाना है। हम इसके लिए अलग जल शक्ति मंत्रालय बनाएंगे जो देशभर में पानी की समस्याओं को दूर करने में व्यापक रूप से काम करेगा। इससे पहले आज सागर में एक अन्य सभा को संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस ने कर्ज माफी के नाम पर किसानों से वोट लिया, अब किसानों को बैंकों से नोटिस आ रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि मध्यप्रदेश में ढाई सीएम की सरकार है और शासन किसका आदेश माने ये पता नहीं है। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रदेश में कानून व्यवस्था लचर हो चुकी है। वहीं केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह ने आज गुना शहर के लक्ष्मीगंज में भाजपा प्रत्याशी केपी यादव के समर्थन में आमसभा को संबोधित किया। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी आज कांग्रेस प्रत्याशियों के समर्थन में सभाओं को संबोधित किया। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भोपाल में आज पत्रकारों से चर्चा की। इस दौरान उन्होंने चुनाव में कांग्रेस पार्टी की जीत का दावा किया। उधर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सैम पित्रोदा ने इंदौर में कहा कि पिछले पांच सालों में कोई काम नहीं हुआ है।
भोपाल लोकसभा सीट पर कांग्रेस उम्मीदवार पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह अलग अलग स्थानों पर चुनावी रैलियाँ कर रहे हैं। यहाँ से भाजपा प्रत्याशी प्रज्ञा सिंह ठाकुर भी अपने समर्थकों के साथ मतदाताओं से संपर्क कर रही हैं। वहीं छतरपुर जिले में टीकमगढ़, खजुराहो और दमोह संसदीय क्षेत्र में कल होने वाले चुनाव को देखते हुए सभी छह विधानसभा क्षेत्रों में बनाए गए एक हजार पांच सौ से अधिक मतदान केन्द्रों पर मतदान की तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N देख सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। लोकसभा चुनाव में मतदाताओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए आगरमालवा जिले में भी जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इसके अंतर्गत नुक्कड़ नाटक का भी आयोजन किया जा रहा है। इसके साथ ही दिव्यांग, वृद्ध, गर्भवती महिला मतदाताओं को सुविधापूर्वक मतदान के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। कल प्रदेश के जिन क्षेत्रों में मतदान हो रहा है, वहाँ भी मतदाताओं को अलग अलग माध्यमों से जागृत किया जा रहा है। प्रदेश में चुनावी तैयारी को लेकर हमारे संवाददाता संजीव शर्मा ने प्रदेश के मुख्य चुनाव पदाधिकारी वीएल कांताराव से बातचीत की। इस चर्चा के संपादित अंश आज रात आठ बजे से सुने जा सकते हैं। इसे आकाशवाणी के सभी केंद्र रिले करेंगे। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने आज दसवीं बोर्ड परीक्षा के परिणाम घोषित नहीं करने को लेकर सोशल मीडिया में चल रही खबरों को गलत बताया है। बोर्ड के प्रवक्ता रमा शर्मा ने बताया कि सीबीएसई दसवीं कक्षा के परिणाम को लेकर जल्द ही तारीख और समय की घोषणा करेगा। इस बारे में प्राचार्यों, छात्रों और अभिभावकों को जानकारी दे दी गई है। अब बात मौसम की। ओडिशा में आए दुर्लभतम श्रेणी के चक्रवाती तूफान फोनी अब बांग्लादेश की तरफ बढ़ गया है, लेकिन इसके प्रभाव से प्रदेश के मौसम में कई परिवर्तन महसूस किए गए हैं। आज राजधानी भोपाल में बादलों की आवाजाही बनी रही, वहीं तापमान में गिरावट आने से लोगों ने गर्मी से राहत महसूस की। कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है। भोपाल का न्यूनतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान उनतालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अगले 24 घंटों के दौरान तापमान में कुछ बढ़ोतरी होने की संभावना है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज सीहोर जिले के चारनाल, सौंटी और कचनारिया में कांग्रेस प्रत्याशी दिग्विजय सिंह के समर्थन में आयोजित सभाओं को संबोधित किया। खरगोन जिला मुख्यालय पर आज स्वामी विवेकानंद सभागृह में ईवीएम के कमीशनिंग कार्य के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। नरसिंहपुर जिले में निर्वाचन कार्य में लापरवाही करने वाले तेईस कर्मचारियों ने जिला निर्वाचन अधिकारी ने इन तेईस कर्मचारियों को निलंबित कर दिया है। खजुराहो लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत पन्ना जिले के देवरी में कल मतदान के लिए मतदान दल के पहुँचने पर ग्रामीणजनों ने फूल मालाओं से स्वागत किया। शहडोल जिले में कुपोषण से निपटने के लिए विशेष अभियान शुरू किया जा रहा है। इसके अंतर्गत अति कुपोषित बच्चों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। और मुरैना शहर में मतदाताओं को मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए आज ई रिक्शा रैली का आयोजन किया गया।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश के सात संसदीय क्षेत्रों में कल होने वाले मतदान के लिए तैयारियाँ पूरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, प्रदेश में ढाई सीएम की सरकार। मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए जागरूकता अभियान जारी और राज्य में बादल छाने से गर्मी का असर कम, तापमान में आई गिरावट। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।